जब भी प्यार की बात आती है तो उसके लिए हमेशा सिंबॉलिक तोर पर फ्लॉवर का इस्तिमाल देखने को मिलता है चाहे किसी को थैंक्स बोलना या फिर गुड विशेस के साथ फीलिंग एक्सप्रेस करने के लिए फ्लॉवर को एक बेहतर जरिया माना जाता है हम बात कर रहे हैं वेलेंटाइन डेव वीक की जो की सोमबार यानी साथ फरवरी से शुरू हो चुका है जिसके पहले दिन रोज डे के मौके पर अपने किसी अती प्रिये विक्ती को रेड रोज यानी की लाल गुलाब का फूल दे कर अपनी भावनाव को विक्त किया जाता है तो रोज डे के अफसर पर बरेली में भी फ्लावर स्टॉल्स पर जम कर खरीदारी हुई जिसके बारे में शौक कीपर्स ने बताया कि वैलेंटाइन डे के पहले दिन जादा तर कॉलिज इस्टूडेंस के साथ वन बाई वन लोगों ने रेड रोज के फ्लावर्स को खरीदा जिसमें वाईज और गल्स के अलावा दूसरे लोगों ने रेड रोज को अपने लवर, हस्बेंट या वाइफ के अलावा फैमली मेंवर्स को भेट किये आजकल फ्लावर्स समेथ वैलेंटाइन डे वीक की सबी जरूरी चीजे और लाइन बुकिंग के साथ होम डिलिवरी तक की सो विधाय उपलब्ध हैं जिसमें लोग घर बेटे किसी भी चीज को मंगा सकते हैं वहीं इस बार विधासवचुनाओ के दूसरे चरण में बरेली में मतदान होना है और उसी दिन वैलेंटाइन डे है ऐसे में वैलेंटाइन डे समगरी कैसे लोगों तक पहुचेगी के सवाल पर बरेली के बटलर पिलाजा में फ्लॉबर शॉप कीपर दीपक गुपता ने बताया उनके हां ओनलाइन बुकिंग और होम डिलिबरी की सुबिधा उपलब्ध है जिसके जरीए वह लोगों के घरों तक पहुचाएंगे जिससे कस्टमर्स को कोई परिशानी नहीं होगी वही एक शॉप कीपर ने बताया इस बार कुरोना की वज़े से कस्टमर्स कम संख्या में फूलों को खरीद रहे हैं तो वही पेशे से वकील एक कस्टमर ने बताया अप्रेल 2021 में उसकी शादी हुई है और इस बार उनका फस्ट Valentine डे वीक है जो अपनी पत्नी के साथ एंजॉय कर रहे है बिक्री सही है लेकिन यह है लोगों की वाल्यूम कम है कम अमांट में ले रहे हैं लेकिन ले अट ले सब ही दे रहे बहुत आरीकों मद्दाने वो ठीक हैं आद्मी पहले मद्दान देगा बात को यही बहुत होगा की मद्दान तो जो विय रहे है ऑनलाइन वही थी लोग आ रहे हैं अच्छी विक्री है ढ़ीज भी आ और फिरक पर ल्विर आर Сп़र जान पर जन्राएं और नूली कपल बहुत ज्यादा आ रहे हैं हमारे पास तो वह लोग पर्चेस कर रहे हैं वन बाई वन टू आटो जो भी लूग को लग रहा है जो भी अपनी बाइब के साथ कर रहा हूं मेरा फर्स्ट रोजडे और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं आपकी बाइब है निवली मेरेड हुए हमनों लास्ट थर्टी अप्रेल को ही हमारी मेरेज हुए थी एक्षिली हुआ कि उसके बाद कोबिड स्टार्ट हो गया तो लॉकडाउन लग गया इसलिए हम कहीं कुछ हो नहीं बाया लेकिन वेट हम लोग बहुत हैं अच्छा है